नमस्कार। मैं <clears throat> मैं Yashpal Hans करनाल से लिए हुए ज्योतिष की चर्चा। <clears throat> आज मैं सबसे पहले प्रथम त्रिकोण पंचम भाव को ले रहा हूँ। पंचम भाव हमारी कुंडली का पहला त्रिकोण है और ये अति महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हमारी विचारधारा पर टिकता है। पंचम भाव में जिनके बहुत अच्छे ग्रह बैठे होते हैं, मैं कल गुरु रविंद्रनाथ टैगोर जी की कुंडली देख रहा था, उनके पंचम भाव के अंदर उच्च का बृहस्पति बैठा हुआ था, जिसने उनको नोबेल प्राइज़ तक भी ले दिया और जिन्होंने जनगण मन अधिनायक राष्ट्रगान भी लिखा और कई गीतांजलि लिखी। तो समझ आता है कि नहीं, अब लग्नेश भी उनका कहीं मीन ही लगता था, मीन, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, बिल्कुल मीन, लग्नेश उच्च का होकर पंचम में आ जाए तो ज्ञानवान तो होना हुआ। फिर उसकी पांचवी दृष्टि पिता स्थान पर जा रही है, उनके पिता का नाम श्री देवेंद्र नाथ टैगोर था, वो भी एक बड़े महान व्यक्ति थे। पांचवा घर हमारे घर हमारी कुंडली के अंदर एक बहुत महत्व रखता है। आज मैं पांचवें स्थान पर थोड़ी सी चर्चा करूंगा और इसी के साथ अपनी वार्ता को समाप्त करूंगा और आपसे निवेदन करता हूं, सुनिए, शायद आपको अच्छा लगे। अगर पांचवें घर के अंदर मैं कई बातें आपको वो भी बताने लग गया हूँ जो हम लोग हाइड कर जाते हैं, दरगुजर कर जाते हैं, छुपा जाते हैं। अगर आपके पंचम भाव के अंदर राहु बैठा हो तो अपनी संतानों पर विशेष ध्यान देना, उनकी सोसाइटी ना बिगड़े, उनकी कंपनी ना बिगड़े, वो किसी ऐसे कामों में ना पड़े जो परिवार के लिए कुछ ऐसा यानी कि ठीक ना हो। पांचवा घर बहुत इम्पोर्टेंट है। पांचवें घर की में बैठे हुए ग्रह की दृष्टि ग्यारहवें घर पर इनकम पर भी जाती है। और जैसे स्थिति हो, शनि हो तो पांचवें घर की दृष्टि सातवें पर भी जाती है, जो हमारे दाम्पत्य को थोड़ा सा छेड़ सकता है। आगे चलता हूँ। पांचवें घर में कौन सी राशि हो तो आपको क्या प्राप्त होगा। पांचवें घर में कौन सी राशि हो, मैं सिर्फ आज राशि की बात कर रहा हूँ, ग्रह की नहीं कर रहा। पांचवें घर में अगर मेष राशि हो, वो व्यक्ति विवेकी भी होगा, क्रोधी भी होगा। अपनी कुंडली देखिए, समझिए, ये मैंने तो लिखा नहीं है, ग्रंथों में से इसको लेता हूँ, आपको सुनाता हूँ।
अगर दूसरे घर के अंदर वृष राशि हो, पाँचवें घर के अंदर वृष राशि हो, वो व्यक्ति धनवान भी होगा, उसको अचानक धन लाभ भी हो सकता है। और अगर कहीं उसका स्वामी शुक्र बड़ी अच्छी स्थिति में चला गया हो तो बहुत कुछ दे सकता है। पांचवा भाव, मिथुन राशि। मिथुन राशि बुद्ध के पास आती है। ऐसे व्यक्ति के बच्चे बड़े समझदार और पढ़े लिखे होते हैं। पढ़े लिखे होते हैं, पढ़ लिख जाते हैं माता पिता की आज्ञा में रहते हैं। मैं इसलिए उसको आज लिख रही, ऐसे बच्चों के विदेश जाने के योग भी बहुत बन जाते हैं जिसके माता पिता के कुंडली के पाँचवें घर के अंदर मिथुन मिथुन राशि हो। आगे चलता हूँ। कर्क। कर्क राशि जिसके चतुर्थ भाव के अंदर हो, ये चंद्रमा के पास है। ऐसे बच्चे पढ़ भी जाते हैं, पढ़ाई भी उनकी ठीक हो जाती है। और अगर कुंडली में चंद्रमा अति उत्तम स्थिति में बैठा हुआ हो तो ऐसे बच्चे विदेश गमन या बाहर नौकरियाँ करते हैं, जहाँ उनको लाभ होता है। और वो अपने माता पिता को, माता की, पिता की विशेष सेवा करते हैं। कर्क, पाँचवें भाव के अंदर कर्क राशि। अब चलता हूँ पाँचवें भाव के अंदर सिंह राशि। व्यक्ति क्रोधी भी होगा और अपना शारीरिक ताकत का ज़्यादा उपयोग करेगा, लड़ पड़ना, झगड़ पड़ना, ये बात है। क्योंकि सूर्य उसका मालिक है। सूर्य मैं हमेशा बताता हूँ आपको अग्नि तत्व प्रधान राशि है। उसको उसको क्रोध में आनंद आता है। अगर पाँचवें घर के अंदर कन्या राशि हो, इसको शुभ ही माना गया है। ऐसे व्यक्ति के ज़्यादा बोलने की आदत होती है, कई बार वो झूठ भी बोल जाता है, लेकिन उसका फिर प्रयास होता है कि मैं अपनी बात को सुधारूं, क्योंकि बुद्ध की आदत है, वो अपनी गलती को सुधारता है। तुला राशि हो, गजब की राशि है। शुक्र कहीं कुंडली में बहुत अच्छी स्थिति लेकर बैठा हो, और अच्छी बात है। यानी कि मैं तुला राशि को महत्व देता हूँ। अगर पाँचवें घर में वृश्चिक राशि हो, व्यक्ति रोगी तो रहेगा, लेकिन रोगी होकर भी सुंदर होगा। ये पुस्तक ने मैं अभी पढ़कर आया हूँ, विशेष तौर पर लिखा है। मैं जो बातें आपसे करता हूँ उस पर मुझे कंडेम करने की कोशिश ना किया करो, ये मैंने ग्रंथों से लिए होते हैं, मेरा अपना कोई विचार नहीं है। हमने जो कुछ पढ़ा ग्रंथों से पढ़ा, गुरुओं से पढ़ा, महापुरुषों से पढ़ा। वृश्चिक राशि हो, वो व्यक्ति रूप में ठीक होगा, लेकिन रोगी अंदर से रहेगा। धनु राशि बृहस्पति के पास आती है कुंडली में, अगर कहीं बृहस्पति अच्छी पोजीशन लेकर चला जाए तो ऐसे व्यक्ति बड़े मेहनती होते हैं और पढ़ने में और पढ़ाने में उनकी विशेष रुचि होती है, उनको इन चीज़ों में बड़ा आनंद आता है। मकर राशि, मकर राशि पर बार उसने ज़्यादा अच्छा नहीं लिखा।
उसने लिखा ऐसे व्यक्ति निंदा चुगली में विश्वास रखते हैं। मैं आपको एक छोटी सी घटना बता देता हूँ। मैं एक ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जिसकी पाँचवें घर में मकर राशि थी और वहाँ पर नीच का बृहस्पति बैठा हुआ था। उसको दूसरों की निंदा करके वास्तव में आनंद आता था। ये तो एक घटना मेरे जीवन में घटी, कई घटी होंगी जिनका मैं वर्णन यूट्यूब पर नहीं कर सकता, वीडियो पर नहीं कर सकता, लेकिन इतना कहता हूँ कि पाँचवें घर में मकर राशि को बहुत शुभ नहीं माना गया। चित्त अस्थिर रहता है, मन में विकार रहते हैं। अगली राशि राशि कुंभ, मन अस्थिर रहेगा और उसको स्थिर करने के लिए आप शनि की उपासना कीजिए। मीन मीन राशि, संतान भी ठीक होगी, आप सुखी भी रहेंगे। ये थी पाँचवें घर की सारांश के अंदर, बहुत थोड़े शब्दों के अंदर जो मैं कह सका। एक बात मुझे आज और याद आ रही थी, अगर किसी की कुंडली के अंदर किसी भी भाव में, केंद्रों के अंदर शुक्र और बृहस्पति इकट्ठे हो जाएँ, वो व्यक्ति जिस्मानी तौर पर काफ़ी मोटा होता है और उसके विचारधारा के अंदर, क्योंकि दो ग्रह हैं ना, दो गुरु ग्रह हैं, एक बृहस्पति और एक शुक्र, दोनों का आपस में कोई मेल नहीं है। वो आपको भिन्न भिन्न बातें करते दिखाई देगा। इन बातों की चर्चा मैं यहाँ नहीं कर सकता, यानी कि उसकी विचारधारा कहीं टिकेगी नहीं। वो आज कुछ और कल कुछ बात कर सकता है, अपनी ही बात को पलट सकता है, लेकिन उसका वेट, उसका वज़न आवश्यकता से कहीं ज़्यादा होगा। तो मैं इसी के साथ आज की वार्ता को समाप्त करता हूँ। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको उन उन बातों के बारे में भी बताता चला जाऊँ जो गहन ग्रंथों से ली जाती हैं, जिन्होंने हर चीज़ को अच्छा नहीं लिखा, हर चीज़ को उन्होंने अच्छा नहीं लिखा, जहाँ पर ठीक नहीं था उन्होंने वो भी लिखा। मैं वो भी आपको बताने का प्रयास करूँगा। इसी के साथ मैं Yashpal Hans आपसे आज्ञा चाहता हूँ। फिर मिलता हूँ कल नई बातों के साथ। इसी के साथ मैं आपकी संतानों की, आपकी, आपके परिवार की, आपके जीवन के सुख की कामना करता हूँ। ईश्वर आपको धनों और ऐश्वर्य से परिपूर्ण करे, आपको सुखों से माला माल करे। आज्ञा दीजिए। जय जगत, जय भारत, नमस्कार।